बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद करती हूँ कि सब अपने अपने घरों में खुश और आबाद होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह ताला से कि आप सब लोग हमेशा खुश रहे, आबाद रहे और सलामत रहे, आमीन। मैं भी ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। <clears throat> तो कल मैंने वीडियो नहीं बनाई, लेकिन जब इफ्तारी रखी टेबल पे तो मैंने सोचा कि आपके लिए थोड़ा सा बना लूँ वीडियो। तो ये हमारी कल की इफ्तारी है। कल मैंने बनाए थे चिकन चोले और आलू के पकोड़े थे और ये शरबत थी, टैंग था और रूह अफ़ज़ा चटनी और ये मैंने कस्टर्ड बनाया था। आ, मैं सेवियाँ बना रही थी, लेकिन जब देखा तो सेवियाँ नहीं थी, तो फिर मैंने ना ये कस्टर्ड बनाया और बस इसमें मैंने केक के पीस रख लिए थे और ये बहुत ही मज़ेदार बना था। और कल मैंने इसलिए वीडियो नहीं बनाई क्योंकि कल मैं कपड़े भी धो रही थी। तीन बजे के साढ़े तीन बजे मैंने मशीन लगाई और फिर साथ साथ मैंने ये इफ्तारी भी बनाई। तो मैंने सोचा कि तीन काम जो है ना वो एक साथ नहीं हो सकते कि मैं वीडियो बनाऊं फिर बाद में एडिटिंग करना, वीडियो को अपलोड करना, तो ये बहुत बड़े काम थे। तो मैंने सोचा कि चलो मैं ना वीडियो से आज छुट्टी कर लेती हूँ। तो छुट्टी मैंने इसलिए की कि फिर मैं ना जल्दी जल्दी काम कर लेती हूँ। और ये देखिए आज मैं इफ्तारी में बना रही थी aalo gosht और ये इतने मज़ेदार बनी थी ना कि बस बेहद मज़ेदार। मैंने बेटे से कहा कि आज ना aalo gosht बनाते हैं, तो उसने कहा कि ठीक है बना ली। तो कल बस वो इफ्तारी थी, मैंने सोचा कि बस आपको दिखाऊं। और आज मैं बना रही हूँ पकोड़े ये आलू के। आज भी मेरी तबीयत जो है ना कुछ ख़ास ठीक नहीं थी क्योंकि कल मैंने कपड़े धोए थे और उसकी जो थकन थी ना वो आज भी थी। सुबह मैं बारह बजे उठी हूँ और फिर मैंने सोचा कि कौन सा मुझे लंच बनाना है, सो जाओ भाई। तो इतनी नींद आ रही थी तो मैं बारह बजे फिर से सो गई।
तो जब मैं उठी तो कमरा इतना ठंडा इतना ठंडा कमरा था कि मैं सोचती थी कि शायद बाहर ना बारिश हो रही है। मैंने चादर ली थी और मुझे बड़ी ठंड लग रही थी। मैंने देखा तो एसी भी बंद था तो मैंने सोचा कि शायद बारिश हो रही है। और जब टाइम देखा तो दो बजे का टाइम था। मैं बाहर आई तो मेरे हस्बैंड बैठे टीवी देख रहे थे तो मैंने कहा कि बाहर बारिश है क्या? उसने कहा कि नहीं, बारिश तो नहीं है। मैंने कहा कमरा इतना ठंडा था। कह रहे थे मैंने एसी लगाया था, जब कमरा ज़्यादा ठंडा हो गया तो मैंने बंद किया। तो मैंने कहा क्यों लगाया था? क्योंकि जब भी एसी लगाते हैं ना तो मेरे जिस्म में दर्द हो जाता है। तो कह रही थी नहीं तुम्हें गर्मी लग रही थी तो मैंने सोचा कि एसी लगाऊं तो तुम ना आराम से सो जाओगी। तो मैंने कहा कि चलो ठीक है, अच्छा किया, लेकिन आइंदा न लगाए क्योंकि आजकल ना इतनी गर्मी नहीं है कि एसी लगाए। मेरे बेटे तो एक <clears throat> एक दो घंटे लगाते हैं और फिर बंद करते हैं और फिर उनका कमरा बड़ा ठंडा होता है। लेकिन मुझे लगता है कि अभी ना एसी के दिन नहीं है। तो बस आज फिर मुझे इतनी थकन हो रही थी ना, लेकिन आखिर में मैंने सोचा कि थोड़ी सी वीडियो तो बना लेती हूँ। इस तरह ना आप फ्रेंड्स से मेरा राब्ता रहता है कि आप लोग कमेंट करते हैं और मैं उसका जवाब देती हूँ तो लगता है कि मैं आप सबसे बातें कर रही हूँ। तो आज ये मेरी वीडियो ज़रा लेट आएगी क्योंकि मैं ना अपनी बेटी से बात कर रही थी, तो अभी मैंने सोचा कि बहुत देर हो जाएगी तो ज़रा पहले वीडियो जो है ना अपलोड करें। और कल से कि परसों से जो है ना धूप निकल आई है और ठंडा मौसम इतना नहीं है, लेकिन फिर भी अल्लाह का शुक्र है ठंडा है। तो मैंने ये पकौड़े बनाए, इससे पहले मैंने फ्रूट चाट बनाई मगर मैंने उसकी वीडियो नहीं बनाई क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। और जब aalo gosht बना रही थी तो मेरा इरादा नहीं था कि वीडियो बनाऊंगी, तो इसलिए मैंने उसकी नहीं बनाई। और मज़े की बात यह है कि जब मैं इफ्तारी की फिर वीडियो बना रही थी तो वो फ्रूट चाट फ्रिज में रखी थी और वो हम भूल गए, तो वो फ्रिज में ही पड़ी रह गई फिर।
तो आजकल मैं सोच रही हूँ कि एक तो रोज़े है, ईद भी आ रही है, घर की सफाइयाँ वगैरह भी करवानी है। और मैं क्या करती हूँ कि ईद पे जो है ना नई बेडशीट डालती हूँ सारे बेड पे। आ, ये मेरी बड़ी पुरानी आदत है। तो ईद की जब अगले दिन ईद होती है ना तो रात से मैं फिर ये सब कर लेती हूँ। इस बार मैं जो है ना ईद का दिन भी आपसे थोड़ा थोड़ा शेयर करूँगी कि मैं क्या करती हूँ, क्या पकाती हूँ और ख़ुद भी तैयार होंगी तो आपको दिखाऊंगी। फिर बताइएगा कि मैं कैसी लग रही हूँ। और मेरे बच्चे जो है ना उनको तो बस ये रूह अफ़ज़ा पसंद है और इसमें कभी जब मुझे याद आता है तो तुख्म मलंगा डाल देती हूँ और जब भूल जाती हूँ तो फिर एंड टाइम पे ये कहते हैं कि आपने तो तुख्म मलंगा नहीं डाला, तो मैं कहती हूँ कि मैं तो भूल गई। तो बाद में तो फिर उस टाइम तो नहीं डाल सकते क्योंकि उसको भी जो है ना नरम होने में थोड़ा टाइम लगता है। और कस्टर्ड कल बनाया था और मेरे हस्बैंड को बड़ा अच्छा लगा कि बहुत मज़ेदार बनाया है, बच्चों को भी अच्छा लगा। तो ये मैं तुख्म मलंगा इसमें डाल के धोती हूँ और फिर शरबत में डालती हूँ। और ये है हमारी आज की इफ्तारी। आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो देखी है तो लाइक करके जाइएगा। फ्रेंड्स के साथ शेयर करें अगर अच्छी लगी है तो। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, सेहतमंद रखे और आपके बच्चों को कामयाब करे और उनको ज़िंदगी दे लंबी। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए। मेरे बच्चों को भी दुआओं में याद रखिए। ज़िंदगी रही तो मिलूँगी एक और नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।